Now let's look at another example. ये ज़्यादा कंप्रीहेंसिव एग्जांपल है कि कैसे हमने पूरा Standard Time Studies के ज़रिए डिटरमिन करना है कि क्या स्टैंडर्ड होना चाहिए। तो इसके अंदर डिफरेंट टास्क होंगे और उनके एलिमेंट्स होंगे और उसके बेस पर इस टास्क का स्टैंडर्ड डेवलप किया जाएगा। प्रॉब्लम इज़ बेसिकली कि मैनेजमेंट साइंस एसोसिएट्स हैं जो कि लेटर्स भेजते हैं टू नंबर ऑफ पीपल और उसके अंदर डिफरेंट उनके टाइमिंग्स हैं। तो उस बेसिस के ऊपर कि जो मेल प्रिपेयर की जाती है उसमें कितना टाइम लगता है कि उसके अंदर आपने लिफाफे के अंदर लेटर डालना है, लिफाफे के ऊपर एड्रेस टाइप करना है और उसको फिर सील करना है, तो उसमें क्या टाइम कितना लगता है, उसका स्टैंडर्ड क्या होना चाहिए इस पूरे टास्क का, आ, मेल करने का जो टास्क है। और उसके अंदर फर्म ने पर्सनल टाइम, डिले और फटीग अलाउंस जो है वो 15% डिटरमिन किया हुआ है। तो इसका जो डिफरेंट एलिमेंट्स के टाइम वगैरह हैं वो गिवन है इस स्लाइड के ऊपर। There are three elements. One is compose and type letter. Now it takes from 8 to 11 minutes, ठीक है। I will talk about this 21 ये जो डाला हुआ है। देन टाइप एनवेलप एड्रेस, उसके ऊपर 1 टू 3 मिनट्स हैं। फिर stuff, stamp, seal and sort envelopes, तो उसके भी हमारे 1 टू 2 मिनट्स हैं और ये 5 मिनट जो एस्ट्रिक्स के साथ है ये हम करेंगे। बेसिकली क्या है कि इधर जो टाइम दिए हुए हैं वो 5 ऑब्जर्वेशंस की, इसमें से 4 ऑब्जर्वेशंस में 11, 9, 10 और 8 मिनट्स थे, जबकि फोर्थ जो ऑब्जर्वेशन थी उसमें 21 मिनट हो गए। That means there was some problem here. एक नॉर्मल टाइम चला आ रहा है, 8 टू 11 मिनट्स के अंदर फ्लक्चुएट कर रहा है and all of a sudden 21 minutes का आ जाता है। दैट मीन्स कि this should not be included in the calculation of the standard time. So इसको हम निकाल देंगे बाहर। इसी तरह ये जो 5 है, this is more than twice the maximum time किसी और एलिमेंट का। दैट इज 2 मिनट्स है तो 2 मिनट्स का double is 4, still it is more than that, तो उसको भी हम निकाल देंगे। तो इस किस्म के अगर टाइम दिए हों जो कि एक नॉर्मल रेंज में नहीं आ रहा है, उससे कहीं बाहर फॉल कर रहा है, तो उसको हम कैलकुलेशन से निकाल देंगे। अप्रोच बेसिकली इसके अंदर क्या है कि वंस हमने डाटा कलेक्ट कर लिया है, तो जैसे मैंने बताया कि डिलीट अनयूजुअल और नॉन रिकरिंग ऑब्जर्वेशंस, ये जो।
ऑब्जर्वेशन है जो कि आउटलायर इसको हम कहते हैं, ये रेंज से बहुत बाहर फॉल कर रही है, तो उसको हम एलिमिनेट कर देंगे। फिर हमने कंप्यूट करना है average time for each element. There are three elements, तो हर एलिमेंट का एवरेज टाइम कैलकुलेट करेंगे। फिर हर एलिमेंट का हमने नॉर्मल टाइम कैलकुलेट करना है using the performance rating for that work element particular, क्योंकि ये एक ही वर्कर ये तीनों वर्क एलिमेंट परफॉर्म करेगा। क्योंकि हमने ये नहीं करना कि एक वर्कर को कहें कि जी आप एक वर्क एलिमेंट परफॉर्म करें, दूसरा दूसरा करे, तीसरा तीसरा करे, इस तरह नहीं होगा। क्योंकि इसको हमने एक सीक्वेंस में देखना है कि वर्कर ने वो पूरा टास्क कंप्लीट करना है एक सीक्वेंस में, तो उसमें जो वर्क एलिमेंट्स आ रहे हैं वो उसी के हिसाब से हम उसके अंदर उनका टाइम वो स्टॉप वॉच के ज़रिए डिटरमिन करते जाएंगे। आ, इसके बाद हमने नॉर्मल टाइम उसका कंप्यूट करना है फॉर ईच वर्क एलिमेंट। फिर उनका वर्क एलिमेंट तीन थे, तीनों के नॉर्मल टाइम्स को सम करके हमने टोटल नॉर्मल टाइम करना है। फिर उस टोटल नॉर्मल टाइम को हमने वन माइनस अलाउंस फैक्टर से डिवाइड कर कर उसका स्टैंडर्ड टाइम डिटरमिन करना है। तो ये सीक्वेंस चलेगा जिसके बेस पर फिर हमने स्टैंडर्ड टाइम इसका डिटरमिन करेंगे मेलिंग के हिसाब से।